Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes channel. आज मैं आपके साथ पकोड़ा चाट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो सुनने में थोड़ा अजीब है लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और साथ ही ये है बहुत ही कुरकुरी, क्रिस्पी और साथ ही खट्टी मीठी, बहुत ही मज़ेदार। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हम सबसे पहले एक बॉल में आधा कप मेथी ले लेंगे, जिसे हमने बारीक काट कर धो लिया है। अगर आपको मेथी का टेस्ट कम पसंद है तो आप एक चौथाई कप भी ले सकते हैं। अब हम इसमें आधा कप बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे, एक से दो हरी मिर्च डाल देंगे बारीक कटी हुई, आधा कप बेसन डाल देंगे, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे, तीन चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, तीन चौथाई छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, तीन चौथाई छोटी चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई छोटी चम्मच काला नमक और एक चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें आधा कप बारीक कटा हुआ पनीर डालेंगे और इसे वापस अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक चुटकी बेकिंग सोडा डालेंगे। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और फिर से थोड़ा सा पानी डालते हुए हम इसका एक गाढ़ा मिक्सचर तैयार कर लेंगे। हम इसका बैटर नहीं बनाएंगे, इसका एक मिक्सचर तैयार करेंगे। और ये देखिए, आप इसका टेक्सचर या कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं है, ना बहुत ज़्यादा हमने इसका बैटर तैयार किया है, बस एक मिक्सचर की तरह हमने इसे बनाया है। आप चाहें तो आप इसको चम्मच से इसके पकोड़े बना सकते हैं या फिर हाथ की मदद से भी इस तरह से बना सकते हैं। अब मैं हाथ से इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लूँगी और हमने ऑयल पहले ही कढ़ाई में गरम कर लिया है, उसमें एक एक करके ये पकोड़े डाल देंगे इस तरह से। और डालते ही हम इन्हें नहीं पलटेंगे, पहले थोड़ा सा नीचे से सिकने देंगे और गैस का फ्लेम इस समय मीडियम टू हाई होना चाहिए। और ये देखिए, मीडियम फ्लेम पर ये नीचे से थोड़े से सिक गए हैं, तो अब हम इन्हें पलट लेंगे और इस तरह से पलटते हुए हम इन्हें सब तरफ से गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। और अगर आप इसे बिना फ्राई किए या फिर बिना तले बनाना चाहते हैं तो आप इन्हीं पकौड़ों को आपम मेकर में भी बना सकते हैं या फिर एयर फ्रायर में भी। और ये देखिए, इन पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ चुका है, तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी के पकोड़े भी हम फ्राई कर लेंगे। और लीजिए, हमारे पकोड़े बनकर के तैयार हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी हैं। ये देखिए, अब हम इसमें से थोड़े से पकोड़े एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, इसके ऊपर मूली का लच्छा डालेंगे। मूली को हमने कद्दूकस कर लिया है।
अब हम इसके ऊपर धनिया पुदीना की चटनी डालेंगे और साथ ही इमली की चटनी डालेंगे। धनिया पुदीना और इमली की चटनी की रेसिपी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। और लीजिए, हमारी चटपटी पकोड़े की चाट बनकर के तैयार है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और आप इसे खाए बिना बिल्कुल नहीं रह सकते। एक के बाद एक आप इसे खाते ही रहेंगे। तो आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई नई रेसिपीज़ के लिए।